Hello and welcome students, now let's start sampling theorem. इसमें होता क्या है ये देखते हैं। जब एक कंटिन्यूस सिग्नल को, जब एक कंटिन्यूस सिग्नल को जिसकी फ्रीक्वेंसी एफ एम हर्ट्ज है, उसको एक sampling Theoem के sampling सिग्नल से सैंपल सिग्नल के थ्रू पास कराया जाता है, तो वो sampling Theoem होता है, जो जिसमें क्या होता है बिना किसी कोई भी इंफॉर्मेशन हमारा लॉस नहीं होता है। तो देखते हैं क्या लिखा है। A continuous signal band limited to F M hertz can be converted to sample signal equate without any information loss provided. देखिए यहाँ एक सिग्नल है जो एक कंटिन्यूस सिग्नल है, उसको सैंपल से पास कराएं तो देखिए यह हमारा कंटिन्यूस जो सिग्नल है, हमारा सैंपल सिग्नल हमें मिला बिना कोई इन्फॉर्मेशन के डिजिटल में, एनालॉग टू डिजिटल में हमारा मिल जाता है यहाँ पर, जिसमें जिसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो एफ एम हर्ट्ज है। तो यहाँ देखिए एफ एस आए हैं, यहाँ F S greater than is greater than equal to equal to two F M होता है सैंपल्स पर सेकेंड। तो एफ एस जो है हमारा, एफ एस क्या है, एफ एस है हमारा sampling फ्रीक्वेंसी और एफ एम क्या है, मैसेज सिग्नल का फ्रीक्वेंसी। तो जो मैसेज सिग्नल का जो फ्रीक्वेंसी है हमारा एफ एम जो है, एफ एम से टू टाइम्स ग्रेटर होना चाहिए सैंपल सिग्नल sampling फ्रीक्वेंसी। तो हमारे हमें पता है कि, कि जो टाइम का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है फ्रीक्वेंसी होता है, फ्रीक्वेंसी का time inversely proportional time, time का inversely proportional time frequency time होता है। तो time frequency is equal to one upon time लिख सकते हैं। तो F S is equal to हम लिख सकते हैं one upon T S greater than two F M. तो टी एस अगर टी एस लिख सकते हैं तो टी एस is equal to क्या होगा, one less than equal to one upon two F M, क्योंकि ये ऊपर चला गया तो इसलिए लेस देन हो जाएगा, लेस देन सेकेंड। तो टी एस हमारा क्या है, sampling टाइम, और एफ एस क्या है हमारा, sampling फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो where is T S is equal to sampling interval second in second होता है, और एफ एस क्या होगा, sampling रेट और sampling sampling फ्रीक्वेंसी जो कि होगा हमारा samples per second. For example अगर एग्जांपल ले लें हमारा वन किलो हर्ट्ज़ को, अगर फ्रीक्वेंसी को मान लें, एफ एम को मान लें, तो हमारा एफ एम एफ एस क्या होगा, एफ एस इज क्या होगा, greater than equal to two F M. तो टू एफ एम हो गया, तो two into one one thousand हो गया, वन थाउजेंड टू थाउजेंड हो गया सैंपल्स पर सेकेंड। तो टी एस अगर यहाँ से क्या होगा, F S is equal to greater than equal to two thousand samples per second, ये आ गया। अगर टाइम अगर निकाला जाए, sampling इंटरवल निकाला जाए, तो sampling इंटरवल क्या होगा, one upon two F M, one upon two F M अगर देखा जाए तो क्या आएगा, zero point five M S micro second आ जाएगा, ठीक है। तो अगर देखते हैं क्या जो होता है, a continuous perfectly reconstructed from its sample equivalent provided. क्या होता है, जो रिकंस्ट्रक्ट कर कर आ जाता है, जो बन के आता है दोबारा, तो वो क्या होता है, जो sampling फ्रीक्वेंसी तो ग्रेटर देन and equal to two F M samples per second and time interval T S is equal to less than and equal to one upon two F M second रहता है। अब वो डिपेंड करता है तीन तीन sampling रेट पर हमारे। जो जो ये जो हो रहा है सैंपल sampling रेट हो रहा है, सैंपल हो रहा है, वो तीन रेट पर डिपेंड करता है। एक अंडर sampling होता है, दूसरा होता है क्रिटिकल sampling, तीसरा होता है ओवर sampling. जब अंडर sampling होता है तो वो F S less than two F M होता है, और क्रिटिकल sampling जब होता है तो क्या होता है क्रिटिकल sampling में F S is equal to two F M. और वही ओवर sampling जब होता है तो ओवर sampling से F S greater than two F M. अब ये कैसे होता है इसका थ्योरम हम लोग समझते हैं आगे जाके कि कैसे ये वर्क करता है तीनों part, under critical and over sampling तीनों। तो इससे हम लोगों को पता चल जाएगा कैसे वर्क कर रहा है ये। ओके, देखिए प्रूफ ऑफ Sampling Theoem, एक arbitrary signal low pass signal लेते हैं, जैसे इसकी ये आर्बिट्रेरी लो पास सिग्नल है जिसका फूरियर फूरियर निकालते हैं तो ये आता है फूरियर ट्रांसफॉर्म। फूरियर ट्रांसफॉर्म निकाला है, फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम पर देख रहे हैं तो ये आ रहा है, ठीक है, जिसकी जो, जो है जिसका फ्रीक्वेंसी है F M, maximum frequency F M आ रहा, आ रहा है। और, और अगर sampling सैंपल से पास कराया तो जिसमें क्या होता है, जो एक पल्स एक पल्स ट्रेन होता है जिसमें जिसके पल्स बहुत सारे पल्सेस होते हैं जो कि इम्पल्स ट्रेन कहलाती है। क्या कहलाती है? इम्पल्स ट्रेन कहलाती है। ये इम्पल्स ट्रेन क्योंकि इसमें बहुत सारे पल्सेज हैं तो बहुत सारे इम्पल्स पल्स को मिलाकर इम्पल्स ट्रेन बनती है। तो क्या हुआ, देखिए ये इसकी हुई zero T S two T S next हो रहा, ये बढ़ते जा रहा, और उसकी ये फ्रीक्वेंसी ट्रांसफॉर्म निकाला जाए तो F S two F S negative में minus F S two F S. तो अगर इसका इक्वेशन देखा जाए तो क्या आता है, इसका इक्वेशन देखते हैं तो एफ यहाँ इस वाले का इक्वेशन अगर देखें तो X S equal to X T into summation of summation of n is equal to minus infinity to infinity del T T minus N T S. N T S ये जो हो रहा है, एन हो रहा है नंबर ऑफ, ये देखिए ये बहुत सारे नंबर्स आ रहे हैं ना, बहुत सारे पल्सेस आ रहे हैं, तो इसकी आ रहे थे, तो ये देखिए यही है, बहुत सारे इम्पल्सेस को मिलाकर जो बन रहा है जो यही है। तो summation of n is equal to minus infinity to infinity delta T minus N T S को अगर फूरियर में इसका फूरियर ट्रांसफर कराए तो क्या आ जाएगा, F S summation of n minus infinity to infinity del F minus N F S. T S आ गया, टाइम को फूरियर में चेंज की थी फ्रीक्वेंसी, तो देखिए एफ एस आ गया, ठीक है। तो अगर इस इस दोनों का मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया जाए, ये और ये हमारा, तो मल्टीप्लाई अगर ये दोनों को करते हैं तो ये हमें ये वाला आउटपुट हमें मिलता है। तो देखिए अगर इसको करें तो देखिए इसका इस तरह से आउटपुट मिलेगा, इसका इस पर तो देखिए ये मैसेज सिग्नल है तो ये हमारा आउटपुट मिला, और इसका आउटपुट भी जो फूरियर ट्रांसफर करके ये है, इस दोनों का आउटपुट हमें ये मिलता है, ठीक है।
तो देखिए टेक the Fourier transform, इसका फूरियर ट्रांसफॉर्म बहुत साइड बहुत सारे लेंगे फूरियर ट्रांसफॉर्म, तो बहुत सारे लेने से क्या होगा, बहुत सारे लेने से X del F is equal to X F convolution of F S summation of N minus infinity to infinity delta del हो गया, डेल हो गया एफ माइनस एफ एस। तो होता क्या है, देखिए यहाँ कन्वोल्यूशन क्यों लिए, कन्वोल्यूशन इसीलिए लेते हैं क्योंकि अगर फूरियर जो कन्वोल्यूशन लेते हैं तो उसमें फूरियर ट्रांसफॉर्म में जो होता है टाइम डोमेन का मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, टाइम डोमेन में मल्टीप्लिकेशन हो रहा है तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में उसका कन्वोल्यूशन होगा। अगर फ्रीक्वेंसी डोमेन में मल्टीप्लिकेशन हो रहा है तो टाइम डोमेन में कन्वोल्यूशन होगा, एक दूसरे का अपोजिट होता है। तो देखिए if the if in time domain multiplication then frequency domain is convolution, frequency domain will be convolution, okay. तो इसका अगर देखिए इसका बहुत साइड कन्वोल्यूशन ली तो क्या हुआ, एक्स टी, देखिए X T X T convolution of, देखिए इसमें भी देखिए एक्स टी, जब ये देखिए तीन दो, दो केस आता है, एक्स टी और कन्वोल्यूशन ऑफ जो डेल टी आता है तो क्या होगा, एक्स टी आता है, और यही जब X T convolution of X T del minus del into N minus del del into T minus T naught अगर आता है तो क्या हो जाएगा, X T minus T naught. जैसे डेल की जगह पर एक्स आ गया तो कन्वोल्यूशन में ये होता है। अगर इसका देखा जाए, फंक्शन देखा जाए इस वाले का, इसका आ, निकाल के कन्वोल्यूशन निकाला जाए तो क्या निकल के आ जाएगा, X S F is equal to F S summation of infinity to infinity X F minus F minus N F S आता है। तो ये क्या अब हो रहा है, ये रिजल्टेंट आ रहा है, तो रिजल्टेंट अब जो आ रहा है तो इसको क्या करते हैं, एक्स एफ एस आ गया। अब हम लोग क्या करते हैं, देखिए ये जो एफ एस आ गया तो क्या आया, ये इसका आया, तो हम लोग क्या करते हैं इसको अब लो पास सिग्नल से, किससे, लो पास सिग्नल से, तो हाँ सिग्नल से पास कराते हैं, क्योंकि हमें तो ये चाहिए, हमारा ये है फाइनली और इनपुट था, हमारा इनपुट तो ये है, तो अगर इसको पास कराएंगे तो हमारा ये यही फिर से मिलना चाहिए हमें लो पास सिग्नल के थ्रू। तो देखिए तो इसमें बहुत सारा जैसे होता है लो पास सिग्नल से पास कराएं, देखिए तो लो पास सिग्नल से एक्स एफ एस पास कराएं तो लो पास सिग्नल से तो वो क्या करता है दोबारा रिकंस्ट्रक्ट होके X F S into H F S, H F आता है, जो इससे लो पास सिग्नल से पास कराएं तो ये निकल के आता है एक्स एफ, एक्स एफ आता है। तो जिसकी देखिए जिसका जिसका एम्पलीट्यूड है हमारा ये देखिए वन अपॉन एफ एस। तो अगर तीन केस है हमारे पास, तीन कौन सा, ओवर sampling, ओवर sampling है फर्स्ट, देखिए यहाँ पर हम लोग देखें ना तीन केस से, over sampling, critical sampling and under sampling. तो फर्स्ट अगर ओवर sampling अगर देखते हैं तो ओवर sampling में हमारा क्या है, F S greater than two F S. अगर इसको देखा जाए तो एफ एस जब टू एफ एस हो, टू एफ एम हो गया, तो जब लो पास सिग्नल से पास कराया था तो लो पास सिग्नल हमारा जो होता है वो प्रैक्टिकली लो पास सिग्नल यहाँ लेते हैं। अगर प्रैक्टिकली सिग्नल लेते हैं तो क्या आता है आउटपुट में, क्या आता है कुछ कुछ डिस्टेंस आ जाता है, मतलब आ, कुछ शिफ्टिंग आ जाता है। तो कुछ शिफ्टिंग के कारण से देखिए यहाँ कुछ हमारा मैसेज सिग्नल जो आ रहा है सेकंड में आ रहा है, यहाँ तक आ रहा है। तो ये जो आ रहा है तो इसके कारण कुछ बैंड गैप, कुछ गैप हो गया, गैप आया तो ये हमारा देखिए एफ एस आ गया। तो एफ एस क्या हो जाएगा, ये एफ एम यहाँ से आएगा और यहाँ तक आएगा, तो ये जो आएगा मतलब F M plus something plus something जो हो जाएगा वो प्रैक्टिकली में जो, तो ये हो रहा है ओवर sampling, ओवर sampling मतलब एफ टू एफ एम से ज़्यादा, double time of F M से ज़्यादा आता है, ये एफ एस आ जाएगा इसके। तो ये हो रहा है। पर इसके जो नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं तो नेक्स्ट में क्या होता है, क्रिटिकल sampling. क्रिटिकल sampling में क्या होता है, F is equal to two F M. तो यहाँ क्या होता है, T is equal to one upon two F M आ जाएगा, टी is equal to. तो यहाँ जो देखते हैं तो प्रैक्टिकली लो पास सिग्नल फिल्टर लेते हैं तो एल पी एफ लेते हैं। तो since practical L P F is available so the output obtained as shown in hence the critical sampling is preferred for ideal sampling. तो देखिए यहाँ जो two is equal to F is equal to F M ले रहे हैं तो ये क्या करता है, जो आउटपुट आता है तो हमारा यहीं से आ रहा है। देखिए फर्स्ट एंड हो रहा है, फर्स्ट के बाद दूसरा आ रहा है, तो यह हमारा आउटपुट हमारा डेफिनेट जो हमारा आउटपुट हमारा चाहिए तो वो हमें मिल जा रहा है। तो ये क्रिटिकल sampling होता है वो प्रीफर होता है आइडियल sampling के लिए, ये सबसे बेस्ट माना जाता है आइडियल sampling के लिए। पर यहाँ अगर थर्ड वाले में फिर से देखें तो थर्ड वाले में क्या होता है, F S less than two F M होता है ये अंडर sampling, जहाँ T S T S greater होगा one upon two F M. तो यहाँ क्या होता है, यहाँ देखते हैं जब अगर लो पास फिल्टर से एल पी एफ से पास कराते हैं तो एल पी एफ के थ्रू पास कराने से क्या करता है, ये आउटपुट जो होता है ओवरलैप हो जाता है। क्या होता है, आउटपुट हमारा ओवरलैप हो जाता है। तो ओवरलैप होने के कारण से क्या करता है, कुछ डिस्टोर्शन आ जाता है। देखिए यहाँ कुछ डिस्टोर्शन नहीं है, ये डिस्टोर्शन आ रहा है, तो देखिए कुछ डिस्टोर्शन आ रहा है, तो यहाँ हमारा मैसेज मैसेज जो होता है वो ख़राब हो जाता है, मैसेज ख़राब हो जाता है। तो देखिए ये पहले ही स्टार्ट हो गया, ये एंड हुआ, एंड नहीं हुआ कि इससे पहले से दोबारा मैस-, दूसरा मैसेज स्टार्ट हो गया। तो ये हमारा यहाँ क्या कहते हैं, यहाँ यहीं से हो गया स्टार्ट एफ एम, तो ये हमारा एफ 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 एस हो गया। तो using the ideal L P F we can not, यहाँ हम लोग आइडियल यूज़ करते हैं, पहले हम लोग प्रैक्टिकल यूज़ करते थे, यहाँ हम लोग आइडियल यूज़ करते हैं। Using the ideal L P F we can not obtain the original message message and undivided frequency are obtained, hence it is not proper, इसलिए ये प्रॉपर नहीं होता और ये हमारा क्रिटिकल sampling हमारा प्रॉपर माना जाता है क्योंकि हमारा फ्रीक्वेंसी ये आ, सबसे अच्छे से फ्रीक्वेंसी मिल जा रहा है और यहाँ पर मिल जा रहा है। आ, जो इसीलिए क्या कहता है, hence minimum sampling rate and maximum sampling rate interval to be maintained to avoid aliasing. जो ये जो आ रहा है जो आ, डिस्टोर्शन आ रहा है, तो ये हमारा क्या करता है, इसको कहते हैं अलाइजिंग। अब इस, ये इसी यही अलाइजिंग हो गया, ये जो डिस्टोर्शन आ रहा है। तो देखिए, hence minimum sampling rate and maximum sampling interval to be maintained to avoid aliasing are called Nyquist rate and Nyquist interval respectively. जो ऑलरेडी हम लोग देखिए इसके बारे में पढ़ते हैं। तो निक्विस्ट रेट क्या होता है, two F M, Nyquist is equal to two F M sample sample per second, और निक्विस्ट इंटरवल क्या होता है, one upon two F M second. ये आपको एग्जाम में भी पूछा जाता है, निक्विस्ट रेट और निक्विस्ट इंटरवल क्या होता है। वन मार्क्स टू मार्क्स में भी पूछ देगा, कभी भी ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है ये इसके बारे में, निक्विस्ट रेट और इंटरवल के बारे में। अगर ये एंटी अलाइजिंग यहाँ से लगा दें, अलाइजिंग को हटाएं, अलाइजिंग फिल्टर को, एंटी अलाइजिंग, तो देखिए हमारा जो मैसेज सिग्नल है बैंड बैंड अनलिमिटेड है सिग्नल, क्योंकि ये इन्फिनिटी में, तो ये इन्फिनिटी एफ एम क्या है हमारा इन्फिनिटी है। तो अगर टू एफ एम अगर देखा जाए तो क्या होगा, वो भी इन्फिनिटी से भी कई गुना ज़्यादा हो जाएगा, तो वो भी इन्फिनिटी हुआ। तो यहाँ क्या करते हैं हम लोग एक सैम्पल्स का आउटपुट देखते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं एक आ, ये लो पास फिल्टर से पास कराते हैं। देखिए hence sample should be take infinity sample per second to be avoid aliasing, but the but for practical samples F S is equal to finite value. हम लोग जो प्रैक्टिकली में अगर लेते हैं तो वो तो फिनाइट होता है, क्योंकि इन्फिनाइट में इन्फिनाइट तो ऐसा कुछ है नहीं कि वो कहाँ तक जाएगा, तो और प्रैक्टिकली हमें तो कुछ डेफिनेट वैल्यू चाहिए। तो एफ एस क्या होगा, less than two F M. तो avoiding this we have band limited, जो ये इन्फिनिटी है इसको अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लो पास फिल्टर से पास कराते हैं। यही हमारा एंटी अलाइजिंग फिल्टर कहलाता है। क्या कहलाता है, anti aliasing filter. To avoid this we have band limited the signal and band limited signal limit the signal that is passing through the filter that is called anti aliasing filter. देखिए ये बैंड अनलिमिटेड सिग्नल है, जिसे हम लोग एलपीएफ से पास कराएं, देखिए जिसे एलपीएफ से पास कराएं, देखिए यहाँ से पास करा रहे हैं तो वो कुछ इस तरह से हमें बैंड लिमिटेड सिग्नल मिल रहा है, कुछ लिमिटेड तक मिल रहा है इसका एरिया। देखिए यहाँ तक minus F M to F M, जो हमें हाँ जो हमें फिनाइट वैल्यू है और जिसे हम लोग प्रैक्टिकल में यूज़ कर सकते हैं, पर ये वाला यूज़ नहीं किया जा सकता है प्रैक्टिकल में क्योंकि ये इन्फिनाइट है, इसमें कहाँ तक जाएंगे हम लोग पता नहीं, पर यहाँ तो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं कि कैसे यूज़ क्या होता है। Find the Nyquist rate of of the following. देखिए टेन फर्स्ट हो गया ten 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 sine eight pi into ten power three T. तो यहाँ अगर एफ एम देखा जाए तो एफ एम क्या हो जाएगा, एफ एम हो जाएगा फोर, क्योंकि two sine two pi two into ten ten power three T होता है, तो एफ एम क्या हो जाएगा टू फोर किलो हर्ट्ज होगा, एफ फोर किलो हर्ट्ज होगा तो एफ एस क्या होगा, टू एफ एम होता है, two F M is equal to two eight kilo hertz हो गया। ठीक है, ठीक है, सेकेंड सेकेंड एग्जांपल देखें, six sine six sine four pi into ten power three T plus eight cos twelve pi into ten power three T ten power three T. तो इसमें दो एफ एम है मैसेज है, एफ एम फ्रीक्वेंसी मैसेज है। तो फर्स्ट जो हो जाएगा देखिए क्या हो जाएगा, एफ एम वन हो जाएगा two six sine two pi two two pi, formula क्या होता है six sine sine two pi two pi हो जाएगा एफ एम टी। तो sine two pi F M T, F M क्या हो जाएगा two two into two two into two pi ten power three हो, तो यहाँ एफ एम क्या हो जाएगा टू किलो हर्ट्ज और एफ एम टू हो जाएगा क्या हो जाएगा सिक्स किलो हर्ट्ज जाएगा। तो इससे एफ एम क्या हो जाएगा, जो एफ एस जो sampling फ्रीक्वेंसी होती है वो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को लेगा, क्या लेगा मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो भी हमारा होगा, ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा। तो यहाँ मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हमारा कौन सा है सिक्स किलो हर्ट्ज है, तो सिक्स किलो हर्ट्ज को लिख दें two into six kilo hertz, तो ट्वेल्व किलो हर्ट्ज आएगा हमारा sampling फ्रीक्वेंसी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट अगर देखते हैं sine four pi ten power three T into cos twelve pi into ten power three T. तो हमें पता है formula cos cos A into sine A into cos B, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर देखिए इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं one upon two sine sixteen sine sixteen pi into ten power three minus sine eight pi into ten power three यहाँ, ठीक है। यहाँ फॉर्मूला लगा के हम लोग इसको निकालेंगे। तो इसका क्या निकल गया, फिर से मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखना पड़ेगा। तो दो फ्रीक्वेंसी हमारे पास, एक ये एक ये है। तो यहाँ क्या है एफ एम वन क्या हुआ एट किलो हर्ट्ज हो गया और एफ एम टू क्या हुआ एट फोर किलो हर्ट्ज हो गया, टू इंटू फोर हो गया और यहाँ टू इंटू एट हो गया। तो मैक्सिमम क्या हुआ एट हुआ, ये हुआ मैक्स एफ एम वन हुआ, तो एफ एम वन हुआ तो टू इंटू एट हुआ, तो एट इंटू टू सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन किलो हर्ट्ज। एफ एस क्या हो गया सिक्सटीन किलो हर्ट्ज हो गया। Next sine C hundred T, देखिए साइन सी इसका मतलब होता है sine pi hundred T upon pi into hundred, इसको साइन सी, सी का मतलब यहाँ लिखा जाता है इस तरह। तो देखिए इस तरह अगर लिखा रहे तो हम लोग लिखते हैं sine hundred pi T upon hundred pi T. तो एफ एम हमारे पास क्या है देखिए two into pi, two into pi F M हो गया, तो टू इंटू एफ एम हो गया तो क्या होगा टू इंटू फिफ्टी आ जाएगा हंड्रेड, तो फिफ्टी आ गया, फिफ्टी हर्ट्ज हो गया, फिफ्टी हर्ट्ज आ गया तो एफ एस क्या होगा टू इंटू फिफ्टी, तो क्या होगा हंड्रेड हर्ट्ज हो गया। तो ये हमारा sampling फ्रीक्वेंसी हो गया, Sampling Theoem हो गया। तो इसी क्लास के साथ हम लोग एंड करते हैं इस लेक्चर को, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay bye, thank you.